आज मैं आपके साथ में लहसुन की बहुत ही अलग तरह की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, एकदम स्पेशल है। आप इसे कई तरह के खाने के साथ में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको खाना बोरिंग लग रही है तब आप इसे यूज कर सकते हैं, खाने में जान आ जाएगी। या आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो आप इसे लेकर जा सकते हैं, किसी भी स्नैक्स के साथ में आप इसे खा सकते हैं। अगर घर में सब्जी दाल ना बनी हो तो आप इसे रोटी से भी खा सकते हैं। और ख़ास बात यह है, छः महीने तक आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए देखते हैं लहसुन की ये रेसिपी कैसे बनाना है। तो यहाँ पर मैं ली हूँ दस से ग्यारह लहसुन। तो यहाँ पर मैं बड़े-बड़े जो कलियाँ हैं उसको मैं अलग कर रही हूँ और छोटे-छोटे कलियाँ को मैं नहीं इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये पूरा लहसुन नहीं लेना है, सिर्फ इसमें से बड़ी-बड़ी जो कलियाँ हैं उसको इस तरह से निकाल कर साफ़ कर लेना है। छिलना बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ इसको अलग कर लेना है इस तरह से। तो सभी कलियाँ मैंने निकाल कर तैयार कर लिया है। यहाँ पर पचास से साठ कलियाँ होगी लगभग में। अब करना क्या है, एक छलनी लेना है, जो हम पूड़ी छानते हैं वही छलनी लेना है। गैस को जला देना है और छलनी में डालने के बाद अब इस लहसुन को भून लेना है। भूनने से एक तो ये होगी, इसका जो कच्चापन है निकल जाएगी और साथ में लहसुन में सोनापन आएगी और लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आती है। तो गैस पे मैंने दो मिनट तक इसको भून लिया है। तो देख सकते हैं जो लहसुन की जो छिलके हैं ना, हल्की हल्की ये जली जली सी लग रही है। लहसुन बिल्कुल भी नहीं जली है, सिर्फ इसका जो छिलका ऊपर का है वही हल्का सा जली हुई है। तो इसको हम चलाते हुए भून लेंगे। तो लहसुन भुनने से लहसुन पक भी जाती है अच्छा से और इस तरह से भुना भी जाती है। तो लहसुन देख सकते हैं भुना गई है। अब गैस को बंद कर देंगे। अब इस लहसुन को रख देंगे ठंडी होने के लिए, ताकि ये जब ठंडी हो जाए तब इसका जो छिलका है हम छील कर अलग करेंगे। तो चलिए फ़िलहाल गैस को बंद कर देते हैं और इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो लहसुन देख सकते हैं फ्रेंड ठंडा हो गई है। अब इसका जो छिलका है हम छिलकर निकाल लेंगे। तो बहुत आसान तरीका से ये छिलका जो है ना निकल जाएगी और बहुत अच्छा से छिला भी जाती है। अंदर का जो देख सकते हैं, अंदर का जो पार्ट है बिल्कुल भी जली हुई नहीं है और बहुत अच्छा से ये पक भी गई है और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आती है। तो इस तरह से लहसुन को भून कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आती है।
आप चाहे तो आप ज़्यादा बना सकते हैं या थोड़ा सा भी आप बना सकते हैं। अगर ज़्यादा दिन के लिए आप स्टोर करना चाहते हैं पाँच से छः महीना तक तो आप ज़्यादा बनाकर इसको रख दीजिए। तो सभी लहसुन को इस तरह से छील लेना है। इसका जो छिलका है, आप चाहे तो इसको हल्का सा भूनकर पाउडर भी बना सकते हैं। इससे दांत घिसेंगे ना तो दांत बहुत अच्छा से साफ भी होती है और पीलिया भी बिल्कुल भी नहीं होती है। अब ये जो लहसुन है, अब इसे हम रख देते हैं साइड में। अब आगे की हम तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो मैं ली हूँ यहाँ पर मूंगफली का दाना। तो ये कच्चा मूंगफली का दाना है, आप चाहे तो भुना हुआ मूंगफली का दाना ले सकते हैं। अगर भुना हुआ मूंगफली का दाना आप ले रहे हैं तो भुनने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरे तरह आप अगर कच्चा ले रहे हैं ना तो उसको हल्का सा भून लीजिएगा। भुनने के बाद में अब तीन छोटी चम्मच हम लेंगे साबुत धनिया और साथ में हम लेंगे सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल आप किसी भी मौसम में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, गर्मी रहे, ठंडी रहे या बारिश रहे। अधिकतर ठंडियों में ज़्यादा फ़ायदा करती है, लेकिन गर्मियों में भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। साथ में डाल देंगे तीखा के लिए सूखा लाल मिर्च। तो यहाँ पर मैं छः से सात सूखा लाल मिर्च का इस्तेमाल मैं की हूँ। आप चाहे तो अगर आप पाउडर लेना चाहते हैं तो आप पाउडर बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हम मीडियम लो टू फ्लेम पे भूनेंगे ताकि तिल और जो धनिया है, मिर्ची है, अच्छा से भुना जाए। पहले से मूंगफली का दाना भुनी हुई है तो ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम पहले मूंगफली दाना को मैंने भून लिया है। तो मूंगफली का दाना और सभी चीज़ें अच्छा से जब भुना जाए, गैस को बंद कर देना है। अब इसमें डाल देना सूखा नारियल, घिस के डाल देना है। आप चाहे तो नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं तीन से चार छोटी चम्मच के लगभग में मैंने नारियल को घिस कर डाला है और इसको भी हम भून लेंगे। गैस को बंद करके भूनेंगे क्योंकि पैन गरम है तो ये अच्छा से भुन जाएगी और जलेगी भी नहीं। तो चलाते हुए लगभग मैं दो मिनट तक मैंने इसी तरह से इसको भी भून लिया है नारियल को। अब इसे हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। ठंडा हो जाएगी तब इसका हम पाउडर बनाएंगे। तो यहाँ पर ये जो मसाला है पूरी तरह से ठंडी हो गई है। ठंडी होने के बाद में एक ग्राइंडिंग जार में सभी मसाला को डाल देना है। आप चाहे सिलबट्टे पर भी इसको सूखा पीस सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसको बारीक नहीं पीसना है, या तो आप उखली में भी इसको कूट सकते हैं, लेकिन ग्राइंडिंग जार में पीसने से बहुत जल्दी हो जाएगी और थोड़ा भी दिक्कत भी नहीं होगी और बहुत आराम से पिस भी जाएगी। साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच डाल देंगे इसमें आमचूर पाउडर। आप चाहे तो चाट मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में डालेंगे कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगी।
अब इसमें हम डाल देंगे लहसुन, जो हमने छिलकर लहसुन को रखा है, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगी। लहसुन को इस तरह से भून कर लेने से फ्रेंड काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आती है और साथ में जो हम चटनी बनाने वाले हैं ना, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। थोड़ा सा अब इसमें डाल देंगे हींग फ्लेवर के लिए, पेट के लिए भी अच्छा होती है और काफ़ी अच्छा फ्लेवर भी आती है। हींग डालने के बाद में अब इसको हम दरदरा पीस कर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पीस लिया है इसको और देख सकते हैं हल्का सा मैंने इसको दरदरा रखा है इस तरह से। तो जो वड़ा पाव के साथ चटनी मिलती है, sukhi chutney, बिल्कुल उसी तरह से मैंने बनाया है, लेकिन उससे भी काफ़ी ज़्यादा टेस्ट आती है क्योंकि इसमें मैंने लहसुन डाला है, इसके लिए बहुत ही अच्छा फ्लेवर आती है। अब निकाल लेंगे हम दूसरे बर्तन में। तो देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ये गीली नहीं हुई है। इस तरह से सूखा चटनी बना करके तैयार करेंगे, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है खाने में। आप चाहे तो किसी भी चीज़ से खा सकते हैं, रोटी के साथ में, या तो आप घर में कोई स्नैक्स बना है उसके साथ खा सकते हैं, या दाल बनी है, चावल बनी है तो आप दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, या कहीं आप सफ़र में जा रहे हैं तो आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं। अब इसे आराम से किसी भी चीज़ से, पकौड़ी से या किसी भी स्नैक्स से आप खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। आप इसे छः महीना तक स्टोर भी कर सकते हैं। किसी भी कांच के बर्तन में इसको रख दीजिए और छः महीने तक आप इसको इस्तेमाल करिए। बहुत टेस्टी लगती है लहसुन की ये चटपटी सी चटनी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। और इसे फ्रिज में भी रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, कहीं भी आप इसे रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की लहसुन की ये चटपटी सी sukhi chutney आप लोग को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जो फ्रेंड अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कल मिलेंगे एक दूसरी नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए इंजॉय करिए लहसुन की ये चटपटी सी चटनी। कल दूसरी वीडियो लेकर आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्ते।